इस वीडियो अपडेट पे हम बात करेंगे बिहार के मुंगेर से मिर्जाचौकी के बीच नेशनल हाईवे को लेकर क्या कुछ अपडेट निकलकर सामने आई है। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब। मुंगेर के घोरघट एन एच एट्टी से मिर्जाचौकी के बीच शिवनारायणपुर मिर्जाचौकी समेत एक अन्य जगह पर रेलवे ओवरब्रिज यानी कि आरओबी का निर्माण कराया जाएगा। आरओबी का निर्माण समपार को तोड़कर किया जाएगा, जिससे ट्रेनों को सुरक्षित गुजारा जा सके और इसके ऊपर से आरओबी का काम कंप्लीट किया जाएगा। ट्रेनों के सुचारू रूप से परिचालन, दुर्घटना पर अंकुश लगाने और ट्रेन के परिचालन के दौरान बार बार सड़क यातायात प्रभावित होने से आम लोगों की परेशानी को ध्यान में रखकर सरकार की योजना समपार की व्यवस्था को खत्म करने की है। ऐसे में रेलवे ने मुंगेर मिर्जाचौकी एन एच एट्टी में पड़ने वाले शिवनारायणपुर मिर्जाचौकी सहित तीन जगहों पर समपार की व्यवस्था को खत्म कर वहां पर आरओबी बनाने का निर्माण कराने का फैसला लिया है। डीपीआर बनाने के लिए एनएच विभाग बहाल करेगा एजेंसी और ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि इस प्रोजेक्ट में जितनी जल्द काम शुरू हुआ है उतना जल्द कंप्लीट भी हो जाए। रेलवे ओवरब्रिज के निर्माण के लिए एनएच विभाग डीपीआर फिलहाल तैयार कर रही है और उम्मीद करते हैं कि इसको भी लेकर जल्द कोई अच्छी अपडेट निकल के सामने आएगी। अधिकारियों के अनुसार एक आरओबी के निर्माण पर 25 करोड़ तक का खर्च आ सकता है। एजेंसी जब डीपीआर बनाकर देगा तो वास्तविक खर्च सामने आएगा, जो कि हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। घोरघट से मिर्जाचौकी के बीच तीन जगहों पर आरओबी बनाया जाएगा। वहीं जर्जर हो चुके ब्रिटिश कालीन सत्तर पुल पुलिया को तोड़कर 10 मीटर चौड़ा इसे बनाया जाएगा। सड़क निर्माण में आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और घोरघट दोगच्छी के बीच लगभग 400 करोड़ की लागत से और जीरो माइल मिर्जाचौकी के बीच चार सौ चौरासी करोड़ रुपए की लागत से यह निर्माण किया जाना है। तो ये था आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब अन्य अपडेट के लिए।